हालो स्टुडेंट्स वेलकम बैक इन होट 221 प्रोडक्शन टेक्ट्वलोजी फॉर फ्रूट्स एंड प्लांटेशन क्रोप लेक्चर 11 पुमेलो अपने जो पिछला लेक्चर था उसमें अपने ग्रेप फूट के बारे में पड़ा था ठीक है सिमिलर ही स्पीसीज लगवग थोड़ा ही अंतर रहता है इन में ठीक है यह थोड़ा सा इसकी जो शेप रहती है टीर ड्रॉप्स जैसी होती है आंसू जैसी रहती है थोड़ी सी वह थोड़ा राउंड रहता है यह उससे बड़ा होता है और मीठा होता है और इसका कलर थोड़ा सा रैडिश ओरेंज होता होता है सोरी येलू इस ओरेंज होता है घट तो स्टार्ट करते हैं सकी कल्टीवेशन बोत नेंग सीट्रस गरनदिस और इसका इसका सिनोम भी है क सिट्रस ऎर्ट्रसम इो डोल देते हैं ठीक है सित्रस गरनदिस ऑरón ट्रस मैक्सिमा एक ही है इसकी फैमिली रूटेसी है कुल जो इसका रूटेसी ओरिजन मलाया है इसका ठीक है क्रोमोजोम नंबर टू एन जो इसके डिपलोईट क्रोमोजोम नंबर होते हैं वो 18 है फ्रूट टाइप हिस्पिरीडियम ठीक है जैसा कि अभी सारों में अपने द समझते हो गए ठीक है एक ही ब्रूट पाया जाता है बीच के अंदर और बहुत सी स्पीसी जैसी है जो बहुत ब्रूटता रखती है ठीक उसके बाद वराइटी जिसकी काईपान ऑफ थाइलेंड यह थाइलेंड से इंटर्डूस किसम है काईपान इसके लाबाब बुंटा यह फॉर्मो सा टाइप की है ठीक है नेक्स्ट है क्लाइमेड और सोल पुमेलो इस ट्रॉपिकल प्लांट बट कैन ग्रोव इन बोथ ट्रॉपिकवर and sub-tropical climate जो pumelo है typically वैसे तो यह कहलो कि typically तो नहीं वहाँ एक तरीके से tropical plant है पर इसको जो tropical और sub-tropical दोनों climate के अंदर cultivate किया जा सकता है मतलब समशीत ocean और ocean दोनों कटिवंदिय शेत्रों में उगाया जा सकता है pumelo can stand in heavy rainfall और pumelo जो है वो जो भारी बरसात होती है उसको सहन कर सकता है भारी बरसात में भी खड़ा रहता है well-drained, medium in nutrient medium to light soil अच्छे जल निकास वाली जो nutrient के अंदर मद्यम हो जिसमें मद्यम मात्रा में nutrient हो ऐसी मिटी और medium to light soil मतलब मद्यम से लेके हलकी मिटी इसकी cultivation के लिए best रहती है उत्तम रहती है propagation and root stock जो pumelo है इसका जो propagation है commercially air layering से जाज इसको अपने markotes बोल देते हैं ठीक है, तो उससे किया जाता है air layering समझते हो ठीक है, पोथे को एक ring की आकार की शाल को उतार लेते हैं उसके उपर sphagnum moss grass को उपर से बांध के गिली sphagnum उसको उपर से एक white color की polythene की जो पट्टी रहती है उससे बांध देते हैं, जिससे कि उसमें जड़े निकल जाए तब उसको काट के अलग कर लेते हैं ठीक है, air layering, उसके बाद the birded plant of pumelo are usually rise on vigorous root stocks like जटी-खटी and जमबीरी और कुछ जगहों पर इसमें budding भी की जाती है जहां पर जटी-खटी और जमबीरी के root stock पर बढ़िंग की जाती है ठीक है, जटी-खटी और जमबीरी ठीक है, जो बड़े root stock है उनके उपर planting, pits are dug out 60 to 70 cubic centimeter, मतलब 60 से 75 cubic centimeter size के खड़े खोद लिये जाते है summer के अंदर, गर्मी के अंदर at a distance of 6 into 6 to 8 into 8 meter 6 meter, 6 meter के भी खोदे जाते है, plant से plant और जो row to row की दूरी होती है row to row, वो 6 into 6 भी रखी जाती है, किसी जगह पर 6 into 8 भी रखी जाती है planting is done at the onset of monsoon, planting जो की जाती है open करते है, जो पोथे का ठीक है, वो monsoon के समय करते है, ठीक है और इसमें जो कर्मी के अंदर खड़े खोदे जाते हैं उसके एक महिने बाद उन खड़ों के अंदर जो गोबर की खाद और अच्छी garden की soil mix करके, उसको बराबर मातरा mix करके भर दिये जाते हैं ठीक है, उसके बाद उन में planting की जाते हैं उन खड़ों के अंदर manure and fertilizer similar ही है, जैसा कि अपने उसमें पड़े थे lemon के अंदर और grapefruit के अंदर, सेम ही है generally fertilizer applied in twice in a year, मतलब तीन बार देते हैं, in December, January के अंदर June, July के अंदर और September, October के अंदर, मतलब तीन बार देते हैं वर्ष के अंदर FYM is applied in June, July और September जो FYM है, गोबर की खाद, ठीक है, manure मतलब वो जान तो June, July के अंदर दे दो जान सितंबर, October के अंदर दी जाती है ठीक है, मतलब जान तो प्री मांसून दे दो जान पोस्ट मांसून दे दो, कहने का मतलब उसके बाद, NPK, जो Nitrogen, Phosphorus और Potash की मात्रा है 600, 400, 600 ग्राम पर ट्री दी जाती है, मतलब जो एक अच्छा economic production दे रहा है, ऐसे बड़े पेड को लग बग 10 साल बाद, ठीक है उसके बाद, 50 kg पर ट्री एववायम और साथ में 50 kg गोबर की खाद भी पति पोदा दी जाती है irrigation, first just after planting, जो पहली संचाई करते हैं, जैसे ही रोपन किया, आपने उसके तुरंट बाद दे देते हैं, ठीक है पोदा अच्छी तरह से जम जाए, उसमें कोई भी air pocket ना रह जाए ठीक है, इसलिए तुरंट करते हैं, पहली संचाई in summer 10 days interval and in winter 10 to 15 days interval, और summer के अंदर लग गर्मी के अंदर, 10 दिनों के अंतराल पर याद रिखना, आपने कितने भी cultivation पड़ी है उनमें क्या होता है कि, क्योंकि perennial पोदे होते हैं, ये चलते ही रहते हैं वर्ष बर चलते हैं, ऐसा तो है नहीं कि ये season wise आएंगे, तो गर्मी की फसला तो गर्मी के साफ से पानी देंगे, सर्दी की फसला मतलब बार-बार सिंचाई के आपशकता हो भारी मिट्टी के अंदर कम सिंचाई कम पानी के आपशकता होती है ठीक है तो समर के अंदर 10 दिनों के अंतराल पर गर्मियों के अंदर और सर्दियों में 10 से 15 दिनों के अंतराल पर सिंचाई करते हैं adequate soil moisture should be maintained during flowering and fruiting जो adequate soil moisture मतलब एक प्रियाप्त नमी होनी चाहिए जब flowering हो रही होती है पुष्पन होता है जा फिर fruit बन रहे होती है fruiting stage होती है उस समय प्रियाप्त मात्रा में मिट्टी के अंदर moisture होना चाहिए नहीं तो इसके अंदर training and pruning the young plant are given sport so that they can grow perfectly और जो training pruning कहलो जा कांट शांट कहलो और संदाई कहलो पोधे की प्रार्मभी कवस्ता में पोधे की कांट शांट कहलो जा training की जाती है उसमें उस पोधे को sport दिया जाता है ठीक है कि उसका जो structure है वो अच्छा बन जाए फ्रेम अच्छा बन जाए मजबूत हो पर बाद में यह अडवाइज नहीं किया जाता कि उसकी और ज़्यादा training की जाए पोधे की ठीक है करते हैं हार्वेस्टिंग एंड इल नौर्थ इंडिया जनवरी टू मार्च जो नौर्थ इंडिया है त्री भारत के अंदर जनवरी से मार्च के अंदर इसकी तुडाई करते हैं साउथ इंडिया दक्षनी भारत के अंदर सितंबर से नमंबर तक मतलब सितंबर नमंबर के अंदर इसकी तुड़ाई करते हैं दक्षनी बारत में जो उपज है इसकी एक बेसिक सी उपज है लगबग सौफ रूट पर पोथा मिल जाते हैं मलब सौफ रूट पर ट्री मिलते हैं इसकी जो उपज है हाँ मैं एक और चीज बत दाना चाता था जो अभी अपने फसल पड़ी है इसके बाद अपने इन सभी का प्लांट प्रोटक्शन मिजर पड़ेंगी सिट्रस के अंदर कौन-कौन से इंसेक्ट जो डिजीज लगती है उनके बारे में अपना नेक्स लेक्चर होगा तो इस लेक्चर को ध्यान से देखना थैंक यू